Hello everyone, welcome to my channel. आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं आज यहाँ अरबी के पत्ते लेने आई हूँ। पतोड़ू बनाने हैं। मम्मी ने कहा कि पतोड़ू बनाने हैं, अरबी के पत्ते लेके आओ, जिसे पतोड़ू कहा जाता है, पतोड़ू भी कहा जाता है और बत भी कहा जाता है। तो मैं अरबी के पत्ते लेने आई हूँ। मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर किया जाए कि कैसे बनते हैं। सबसे पहले मैं पत्ते तोड़ लूँगी। ये देखिए, ये है अरबी के पत्ते, लेकिन ये अभी कम है, कुछ और जगहों से भी लेके आने हैं क्योंकि ये कुछ कुछ जगहों पर कहीं कहीं लगे हुए हैं। इन पर रख के हम खाना भी खा सकते हैं, इतने बड़े हैं ये। ये ज़्यादातर बरसात के मौसम में बनाई जाती है और इसे आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं, लस्सी के साथ खा सकते हैं। और ये काफ़ी टेस्टी बनती है, क्रिस्पी क्रिस्पी सा टेस्ट। अभी हमने इकट्ठे कर लिए हैं पत्ते। अभी मैं जा रही हूँ, जब जो ये पतोड़ू बन जाएंगे, इनमें जब वो लग जाएगा आटा वगैरह, तो इनको रैप करने के लिए एक पत्ते चाहिए होंगे, वो पत्ते लेने जा रही हूँ।
एह् लपेटने दे कम्मै औंदी ऐ।
हाँ, लपेटने का काम आनी है। और बांधने के लिए भी हमें जो खजूर होती है, खजूर के पत्ते चाहिए होंगे, वो भी लेके आने पड़ेंगे। वो सभी मुझे इकट्ठा करना पड़ेगा, तभी मम्मी बनाएगी।
और ये हैं खजूर के पत्ते।
अभी हम इनको करेंगे साफ अच्छे से।
सो ये है मकई का आटा, इसमें डाली है हमने लाल मिर्च और कुछ हल्दी और नमक जो है वो स्वाद अनुसार, अगर आपको कम चाहिए तो कम डाल सकते हैं, अगर कोई तेज़ नमक खाता है तो तेज़ डाल सकते हैं। और अभी ये मम्मी डाल रहे हैं मीठी सौंफ और ये डालिए अजवाइन।
अब इसमें हम डालेंगे पानी। इनको गूंथना है अच्छे से, मिक्स करना है सब कुछ आटे में ताकि सारा मसाला मिक्स हो जाए अच्छी तरह। ये लग गया आटा।
और ये पत्तों को उल्टा करके यहाँ पर जो आटा बनाया था वो लगा रहे हैं।
कुछ लोग जो ये बना हुआ है आटे का, कुछ लोग बेसन भी डालते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो मकई का आटा ही लगाया जाता है, उसमें मसाले मिक्स करके।
अब जो पत्ते लेके आए थे हम हल्दी के, वो ये वाले पत्ते हैं, इनमें रैप करेंगे। इसमें कुछ लगा हुआ है शायद, अच्छा है। ये हल्दी के पत्ते हैं, इसमें रैप करेंगे हम। और अभी इसमें हम डालेंगे पतोड़ू। ऐसे करके पहले इसमें लकड़ियाँ लगानी पड़ेंगी। आप कुकर में भी डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें ही बनाएंगे चूल्हे पर, मिट्टी के चूल्हे पर। और इसमें हम डालेंगे पानी।
और अभी मैं चूल्हे पर पोछा लगा रही हूँ, सफ़ेद मिट्टी का पोछा या फिर गोलू।
मीठी मीठी आग में इसको होने देना है, क्योंकि ये जो इसकी भाप है उसी से पक जाएगी। नीचे पानी डाला हुआ है।
और ये मैं बना रही हूँ मट्ठा। इसके लिए मैंने पुदीना है और ये हरी मिर्च, इसको कूटना है अच्छी तरह और दही में मिक्स करना है।
ये हमारा मट्ठा तैयार है। आज हम डिनर करेंगे मट्ठा with patoru and chapati. So guys, ये अभी हो चुकी हैं तो हम इन्हें निकाल लेंगे। अब इसको काटते हैं अच्छे से। देखिए,
और अभी हम इसे सरसों के तेल में तलेंगे।
तो ये ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे ये पतोड़ू।
और ये अच्छे से भुन गई हैं तो मैं इन्हें निकाल रही हूँ।
बदलने से टूट चुकी है। सो ये रहा मट्ठा और ये रहे पतोड़ू, और अब हम खाने वाले हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। रोटी यस कदे बनी हो पापा, शानदार।
शानदार।
अच्छा।